इस दुनिया में असंबख कुछ भी नहीं हम वो सब कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं और हम वो सब सोच सकते हैं जो हमने आज तक नहीं सोचा दोस्तों आज हम सौमी बेकानन जी की 5 ऐसे विचार आपको बताएंगे जिसमें से एक विचार भी अगर आपने अपने जीवन में अपना लिया तो वही अकिला विचार आपके जीवन को परिवर्तित करने के लिए काफी है पहला जैसा तुम सोचते हो वैसे ही बन जाओगे खुद को कमजोर मानोगे तो कमजोर बन जाओगे और तागतवर मानोगे तो तागतवर दोस्तों पूरा खेल सोचका है जैसा हम सोचते हैं होता वैसा ही है दूसरा कुछ मत सोचो बदले में कुछ मत मांगो जो देना है वो तो तुम्हाई पास खुदी आएगा पर उसके बारे में अभी मत सोचो करम करते जाओ फल की जिनता मत करो श्रीकिषने जीने जैसा गीता में अरजुन को बताया था कि अरजुन करम करते जा फल की जिनता मत कर फल तो तुझे मिलना ही है तो मिली जाएगा फल की चंता अभी से करके अपने आपको दुक्षी क्यों करता है कमजोर क्यों करता है तैसरा वचार जो भी कुछ तुमको कमजोर बनाता है शारिडिक, बोद्डिक या मानसिक उसे जहर की तरह त्याग दो जी हाँ दोस्तों जो भी चीज़ें आपको कमजोर गुनाती है जिस भी चीज़ों से आपको कमजोरी आती है आपको मानसिक तोर पर कमजोरी फील होती है उस चीज़ को अपने आपसे दूर कर दें जल्ली से जल्ली नहीं तो वो चीज़ आपको दिन पति दिन कमजोर करती चल जाएगी और आप सफलता तो छोड़िये अपनी दिन चर्या को भी ठैसे नहीं जी पाएंगे दोस्तों चौता विचार सची सफलता का आनंद लेना है तो सबसे बड़ा रहस से बदले में कुछ मत मांगो पूर रूप से निस्वार्त व्यक्ति ही सबसे सफल होता है कर्म करते समय कुछ भी मन में इच्छा ना रखें कुछ भी मांगे नहीं पस कर्म को पूरी इच्छा से पूरे आनंद से करते जाए एक दिन ऐसा आएगा जब सफलता आपके कदमों में होगी और आपके छेरे पर एक मुसकान होगी दोस्तों पाच्वा विचार एक विचार लो उस सभी विचार को किनारे रख दो यही सफल होने का तरीका है यही वे है सफलता का ऐसे ही सफलता मिलती है जिस विचार को आप सोचते हो उसी विचार को जीओ उसी सपने को जीओ जब तक आप अपने सपने को जीओगे नहीं आप अपने सपने को रियाल्टी में कभी नहीं ब झाल